कि चलिए तो आज अपना टार्गेट है थिरी फेज इंडेक्शन मोटर और उसका इस्पीड कंट्रोल बढ़िया टॉपिक हम पढ़ने वाले पूरा फीलिंग के साथ जोड़ा टॉपिक है इस्पीड कंट्रोल तो हम आपको बता दिते हैं हमें यह पता है कि जो सिलिप होती ह होती है यह हमपड़ चुके हैं आगर हम इसको क्या हो गया था और एक गया है यह आगर एक सोबीस एप अपोन क्या होती है पी और बन माइनस एस अब कुछ लोगों का दिमाग खराब है हम एन इंडेक्शन मोटर पढ़ रहे हैं और इंडेक्शन मोटर में कौन गुंता है रोटर तो यह रोटर की स्पीड है यानी कि जो रोटर की स्पीड है वो होती है 120 F अपोन पी और वहन माइनस एस यह होते है रोटर की स्पीड अब यह चौ रोटर की स्पीड है मतलु इस स्पीड को बढ़ाना और स्पीड को गटाना ये मैंने मेरी मोटर को दाइरेक्टव्लाई से कनेट कर रही है। कर दो कि इसी को बोलते हैं कि challenging चले बढ़या है अब है अब कुछ बातों के फोकμε्स करेंगे सबसे पहले हमारा तारगेट है f, f का मतलब frequency f का मतलब क्या है frequency हब सबसे पहले हम बात करेंगे frequency की येस चलिए तो मोटर है हमारी лिदेयक्षिं मोटर में इक्दम बढ़ीया और गुंग राई रोटर और इस रोटर की स्पीड को हमें क्या करना है बढ़ाना और क्या करना है गटाना है तो सबसे पहले हम आते हैं फिर्क्वेंसी पर सबसे पहले हम फिर्क्वेंसी पर आते हैं अगर हमारे जो रोटर की स्पीड है यह प्रिपोस्णल फिर्क्वेंसी के है मोटर है मोटर में रोटर है रोटर की स् प्रप्रेश्ची को कम करेंगे तो हमारी बढ़ जाएगी और क्या हो जाएगी तो सबसे पहले तो मुझे यह जानना है कि इंडेक्शन मोटर में ये फिर्क्वेंसी कहां पर है मतलब मुझे ये जानना है कि इंडेक्शन मोटर में फिर्क्वेंसी क्या है चलिए मैंने मोटर को सप्लाई से कनेक्ट किया जी बहुत बढ़िया सप्लाई से कनेक्ट किया तो मैंने मोटर को परवास्तों में अप्लाई क करते हैं उस वोल्टेज के कारण हमारी जो पिराई मरी वाइंडिंग है उसमें एकदम बढ़िया क्या फिल होती है करण तो यहां पर तो मैंने कुछ फ्रिक्वेंसी नहीं कही तो यह जो सप्लाई वोल्टेज होता है इस सप्लाई वोल्टेज की फ्रिक्वेंसी होती है इसका 50 स्यक्पिन इस तरह से अगर मालो 50 स्यक्रेंड कभे पर से कि अगर 50 स्यक्रेंड पर से कि इसका मतलग सप्लाइब वोल्टेज की क्योंकर बार बढ़िया मोतर में शल्टार अगूरा इस बहुत बढ़ map उस रोक्र की स्पीद को मैं बड़ानी है और क्या करने गटानी तो क्या क्रों मैं मोटर पर मैं वोल्टेज अपलाई करता हूँ उस वाल नइज की फ्रिक्वेंसी होती है और वोल्टेज की फ्रिक्वेंसी के बतलब वल्टेज क्या होते हैं science अब कम करती है, अगर frequency में कम कर दी है, तो speed पहलू göra है, कम हो जाएगी, judging अच्छा, तो मतलब electrical engineering की तरह, अगर मुझे speed कम करनी है, काई की speed , Motor की ??? Motor में किस की speed ? rotor की रोटर की और उस speed को क्या करना है कम । तो मुझे क्या करना चाहिए frequency को कम कर दिनी चाहिए, frequency ? Metro को म मैes अगर मुझे speed बढ़ानी है, तो मुझे इस frequency को क्या कर देना चाहिए, बढ़ा देना चाहिए, यहां मेरी दो समस्या है, कौन सी, problem number one है, मैंने का frequency कम कर दो, मैंने का frequency बढ़ा दो, कैसे, मेरे पास में कौन सा instrument है, जो frequency को कम करेगा, यह frequency को जादा करेगा, यानि मेरी जो पहल variable frequency कैसे प्राप्त करों, पहली समस्या तो लिए, कि मैं जो frequency variable है, यह मुझे कैसे मिले, चलिए, उसके बाद में problem number two, दूसरी problem क्या है, बहुत तगड़ी problem है, quality problem है, अब देखो problem क्या है, हमें sense किसको कर रहे है, frequency को change कर रहे है, किसको, frequency को, तो सुबह स्याम वही काम, हमें यह पता है, कि जो addy current loss है, और hysteresis को, क्या, यह अचानक, addy current और hysteresis loss आगया, आना ही था, च्योंकि addy current loss है, वो proportional होता है, frequency के, और hysteresis loss proportional किसके होता है, frequency, मतलब, अगर मैं frequency change करूँगा, तो addy current loss भी change होगा, और hysteresis loss भी change होगा, लेकिन, यह चो होता है, एडी current loss proportional F इसको है और इस टेरे से loss proportional F यह तब ही यह formula सही है जब आपका B maximum constant है जब आपके B maximum क्या है constant अब एक बना हम आपको repeat कर देते हैं नहीं तो कच्रा हो जाएगा सबसे important सहाथ speed को बढ़ानी है speed को गटानी है किसकी rotor की किया क्या मैंने frequency को बढ़ाया या घटाया कैसे frequency बढ़ाओगे घटाओगे यह समझ्या है frequency है किसकी supply voltage की अब मैं कह रहा हूँ frequency का जो effect है ना वो एडी current और stance पर आता है अब यहां से आगे इसी को discuss करेंगे yes चलिए तो speed equal to 120 F upon P और 1-S कुछ भी चेंज नहीं किया 120 120 120 और 1 माई देखो यहां पर हर बार वही आपका 0.96 और 0.96 पोल की संग्यार स्प्रते एक सिच्वेशन में मैंने frequency को कम किया है मैंने frequency को ज्यादा किया है मैंने frequency को कम किया तो speed कम होई मैंने frequency को ज्यादा किया speed ज्यादा हो गई मतलब यह बात मुझे पक्का समझ में आ गई कि frequency और speed direct प्रपोस्नल है अब हम आपसे जो नई बात कह रहे हैं वो यह कह रहे हैं कि frequency कहा है मैंने motor को voltage से connect दिया तो उस voltage की frequency है अब voltage की frequency है इस बात का क्या मतलब है अगर इस voltage के मालो 50 cycle है इस voltage के 50 cycle है पर सेकेंड इसका मतलब इस voltage की frequency 50 अगर यह जो supply voltage है अगर मालो इसके जो cycle है मालो 25 है 25 है cycle है per second तो frequency 25 है अब हम आपको एक नई बात बता रहे है AD current loss और hysteresis loss इसके formula होता है B maximum का square P का square और भी वो हम यूज नहीं कर रहे है और hysteresis हम होता है B maximum की power 1.6 और frequency अरे भाई motor में तो फलक्स होता ही होता है भाई motor में तो magnetic flux है तो flux upon area क्या होता है फलक्स की density तो सबसे important बात यह है कि भले ही तुम frequency बदलो लेकिन फलक्स की जो density है यह constant रही चाहिए फलक्स की density constant रही चाहिए अब देखो मैंने यह मान लिये कि voltage 100 है और frequency 50 है तो B maximum कितना हो गया voltage मैंने 100 ही रखा है लेकिन frequency बढ़ा दिये तो B maximum हो गया हो गया फिर मैंने frequency को change किता कर दिये 25 तो B maximum क्या हो गया 4 अरे भाई फिर्क्वेंसी 50 हंड्रेड और 25 मैं फिर्क्वेंसी को बदल रहा हूं तो मेरा B maximum constant नहीं है B maximum constant नहीं है frequency बदल कर speed बदलना आसान है लेकिन उसकी समश्या यह कि B maximum constant नहीं रहता यानि कि हमारी motor का flux या flux density constant नहीं रहती और इससे machine की magnetic property change हो जाती है तो मैं चाता क्या हूं frequency बदल नहीं है बिलकुल बदल दो लेकिन B change नहीं होना चाहिए अब B कैसे नहीं change होगा जैसे यहां मैंने frequency को double किया अगर मैं इस voltage को भी double कर दूँ यानि 200 upon 100 तो मेरा B maximum क्या हो जाएगा 2E हो जाएगा यहां पर मैंने frequency को हाप किया है voltage को भी मैं हाप कर दिता हूं यानि कि 50 upon 25 यानि कि B maximum वापस कितना हो गया 2 हो गया तो मैं कहना यह चाहता हूं कि अगर मैं फिरक्वेंसी बदल कर speed बदल रहा हूं तो इस मैठड में सबसे बड़ी limitation यह है कि जिस रेशो में मैं frequency बदल हूँआ उसके उस रेशो में मुझे क्या बदलना पड़ेगा voltage अगर voltage और frequency सेम रेशो में इक्रीज करें या decrease करें तो इस से मोटर का flux और flux density क्या रहती है constant और मैं यही चाहता यह सब्सक्राइब यह सब्सक्राइब इसकी स्पीड को मुझे बढ़ाना है और गटाना है अब देखो 120 इंटु 50 120 इंटु 50 120 इंटु 50 1-1-1-1-1-1 सब कुछ सेम है लेकिन यहां पर पॉल की संग्या 2 है यहां पॉल की संग्या 4 है और यहां पॉल की संग्या 8 है यानि कि अब की बार स्पीड को चेंज करने के लिए मैं पॉल पर concentrate कर रहा हूँ साथे क्या हुआ इस स्पीड को बढ़ाना या इस स्पीड को गटाना और उसके लिए focus इस पर कर रहे हो पॉल पर तो मैंने पॉल को क्या किया है बढ़ाया है पॉल को बढ़ा रहा हूँ मैं 2, 4 और 8 मैंने पॉल बढ़ा दिया तो देखो अब हम पॉल को बढ़ाएंगी यानि कि यह पी बढ़ेगा तो इस स्पीड क्या हो रही है कम 2880, 1440 और 720 मतलब मुझे यह बात समझ में आ गई कि अगर मैं पॉल बढ़ा दूगा तो स्पीड क्या हो जाएगी कम क्या अगर पॉल बढ़ा दूगा तो स्पीड क्या हो जाएगी कम यह वाली बात है लेकिन मेरे दिमाग में सबसे पहला कौशन यह आता है पोल बड़ा रहे हैं जी है कहाँ पोल तो देखिये किसकी चर्चा निकल कर रही है Creek तो सबसे पहले तो आप यह समझे हैं मैं आप को यह बता रहा हो कि पोल है कहाँ पर तो यह स्टेटर की वाइंडिंग है जो कि किस से कनेक्ट है सप्लाई से तो यह इस्टेटर की वाइंडिंग है वो कहां पर होगी इस्टेटर की कोर पर होगी इस्टेटर की जो वाइंडिंग है वो कहां पर होगी इस्टेटर की कोर पर यह रोटर की वाइंडिंग है वो कहां पर होगी रोटर की कोर पर रोटड की कोर पर होगी की वह कि वाई पॉल कहां है तो मैं क्या कह रहा हूं इस टेटर की वाइंदिंग गूपल पर है धीक संतों है dependent अब मैंने यह मांल लिए अपनी समझ के साफसे यह उट है ये मैंने मान लिया और आप ये समझो और मैं इसको मतलब जर्णल समझाने के साथ मान लेता हूँ कि ये मान लेते हैं एक इस तरह का पीस है डन है और इसके उपर मेरी वाइंडिंग है यह मैंने मान ली winding क्या कह रहा हूं मैं यह stator की winding है और यह stator की core है जी यह stator की winding और यह stator की क्या है core है तो जब इस winding में current फिलो होगी तो electrical के कारण यह जो piece है न यह बन जाएगा magnet क्या का मैं है electrical की जो current है electrical current इसके कारण यह pole पूल क्या बन जाएगा मैगनेट य्लाक्ट्रों मेगनेटिक patreon बनतें एक यह ऑगर चल की चल करंके भूँगे मतलब stator के POL और rotor के POL क्या होते हैं बराबर होते हैं सबसे पहले मेरी चाहत इस speed को घटाना तो POL को घढ दाना पहले आप एक बताव POL है कहाँ इस stator की grinding रहिए है अब मोटर में तो है वैंडिंग आना है तो उसको बोल रहिए है stator की core इस्टेक्टर के और कोर्प से मेंगेनेटिक पोल बन रहे Miss और मुर्भ से बन तुम बन्ते का है सब्सक्राइब नहिए चलती एक पॉल बदलना इतना एक नहीं कि मोटर चल रही है मोटर को पीद्ट बदलना यह केवल हम इसक्वाइरल केज इंडेक्शन मोटर में ही कर सकते हैं यह केवल हम इसक्वाइरल केज इंडेक्शन मोटर में ही हम ऐसा कर सकते हैं कि पोल बदल कर क्या बदल दे स्पीड इस में तरकी क्या कम यह है हैं क्या आची बात है आगे हम डिस्कस करेंगे लेकिंगे मतला आप क्या डिसकस करना है कि कैसे आप पूल बदलोगे यह डिसकासन है यह पक्की बात है इस टेटर के पूल रोटर के फूल बराबर हो थे है दन यस चलिए इस स्पीड काई की मोट साइकल लिए बढ़िया मोट साइकल चलती ऐसे स्पीड किसकी रोटर की एकदम बढ़िया हमारा रोटर क्या कर रहा है गूम रहा है बार फिरक्वेंसी में कोई नहीं किया फोल कितने हैं इसkim और कितने हैं लेकिन अगर में से लिट की बात करूं तो यहां से पॉइंट जी रोफ इसकी कंपेरिजन में मैंने यहां पर सििलिप क्या कर दिया बढ़ा दिये और इसकी कम पेरीजन में यहां पर सिलिप मैंने कम किये बस अब की बार जो मेरा फोकस था वो सिलिप थी तो देखो जब मैंने सिलिप को बढ़ाया है तो क्या हुआ सिलिप को बढ़ाने पर स्पीड क्या होई कंभ भाई ले HOW मैं नेसलिपको क्या किये इंच्ज को एक समस्य दूसरी समस्य यह को यह स्पीड का अंतरी है तो रोटर है तो मोटर में रोटर है और भूमण रहा है तो मोटर की स्पीड समझ में आ रही है यह सिंकोरनस जी भाफ कर लें तो से में बड़िया, इस मोटर को चलाने के मुझे क्या करना पड़ेगा इस मोटर को मैं सप्लाई से कनेक्ट करना चार्च की मोटर कूलर की मोटर फिरीज की मोटर को किसी भी मोटर को हम वोल्टे से कनेक्ट करते हैं जी बहुत बढ़िया मोटर में हम किसको वोल्टे से कनेक्ट करते हैं अरे मोटर की वाइंडिंगो त तो दुआधार जो winding उसमें पढ़िया क्या फिलो हो रही है, current फिलो हो रही है, मतलब अभी तो आपने motor को voltage से connect किया, तो motor में क्या फिलो हो रही है, current, अब यहां से आगे समतकारी बात, मैंने यह माल लिया, अपनी मर्जी से, कि यह current 10 ampere है, और मैंने माल लिया, यह जो turn है, यह माल लिया जैसे अभी यह 4 turn है, तो 40 ampere turn है, और यह जो ampere turn है यह unit होती है, mmf की, और सुबह से आँ यही काम, और mmf, magneto motive force, और इसके कारण क्या आता है, magnetic phalux, इसके कारण magnetic phalux आता है, और अगर एक word में मैं कहूं, तो जब motor को voltage से connect करते हैं, तो motor में जैसे पूरे कमरे में गैस बर जाती है, ऐसे पूरे आपकी motor में magnet बन जाता है, बढ़िया magnetic phalux आ जाता है, यहां तक तो ठीक है, लेकिन समतकारिक बात यह है, अगर यह winding three phase किये है, तो यह magnet का phalux गुमता भी है, बिजली से magnet बना, यह तो अच्छी बात है, लेकिन वो magnetic phalux गुम्बी रहा है, very very important है, तो यह magnetic phalux है, इसकी speed होती है synchronous, यह synchronous speed है, magnetic phalux की speed है, जो magnet किसने बनाया, इस stator की winding है, done or not done, तो मैंने क्या किया है, frequency बदली है, pole बदले है, और सिली बदली है, और तब मैंने speed को बदला है, और अब हम और भी method की बात करेंगे, जिन से हम speed बदल सकते हैं, लेकिन अब यह आँ इस lecture का कनिकुलूजन रिखते हैं, यस, चलिए, तो आज जो हमने topic पढ़ा था, speed control of 3 phase index motor, अब हम इसका सब कनिकुलूजन पढ़ने वाले हैं, तो देखिए, speed equal to 120f upon p, और 1 minus s, मुझे यहां यह समझ में आया, कि मैं सबसे पहले बात करता हूँ, speed proportional क्या होता है, frequency को बढ़ाऊंगा, तो speed बढ़ेगी, frequency को कम करूँगा, speed कम होगी, speed तो मुझे पता है, rotor की है, यह rotor की speed है, लेकिन frequency कहा है, यह मुझे समझना जरू हुए, तो motor को supply से connect किया, supply में भी किस से connect किया, voltage से, और voltage AC है, तो उस AC voltage के क्या होगी, cycle होगी, जैसे यह cycle आपको दिख रहे हैं, तो voltage की या current की frequency होती है, यानि की यह supply voltage है, या supply जो current है, इसके cycle को ही, अम frequency कहते है, अब अगर इसके cycle ज़्चल ज़्यादा है, तो frequency ज़्यादा है, अगर इसके cycle कम है, तो frequency क्या है कम, अब मेरी चाहत, मैं चाहता हूं, कि इस speed क्योंद चाहिए, ज LYदा, अब मुझे वो instrument चाहिए, जो frequency को क्या कर दें, बढ़ाते, इसके बारे बस हम separate चरचा करेंगे, अब आगे देखो, तो frequency को बढ़ाने पर speed बढ़ती है और गटाने पर गटती है, अब बात हो रही है, speed को change करने के लिए frequency हम change करने, लेकिन मुझे ये पता है, कि motor में जो phalux की density है, वो होती है, phalux upon area, अब इतना तो मुझे पता है, कि motor का area तो बार बार change होता नहीं है, area, तो phalux density या जो phalux है, ये voltage upon frequency होता है, मैं ये चाहता हूँ कि motor का phalux, और motor की phalux की density, ये constant रहनी चाहिए, ये तब ही possible है, जब voltage और frequency का ratio क्या रही, constant रही, अरे क्या चल रहा है, frequency को बदल कर, speed बदल रहे हैं हम, लेकिन इस सर्चा में आ कौन गया, phalux या phalux density, क्यों, क्योंकि frequency से प्रभावित कौन हो रहा है, आमारी motor का phalux या phalux की density, frequency को बदलने से, phalux या phalux की density प्रभावित नहीं होगी, वो तब ही हो सकता है, जब voltage और frequency का ratio क्या रही, constant, अब यह क्या जोल है, देखो, supply voltage जो मैं मोटर को apply कर रहा हूं, उसकी frequency मैंने 50 मानी है, 100 मानी है, और 25, तो मैं देख रहा हूं कभी phalux density 2 है, कभी 1 है, और कभी 4, तो phalux की density या phalux हैना, वो constant नहीं है, और यह मेरी समझ्या है, मैं चाहता क्या हूं, कि phalux की density क्या रहनी च चाहिए, done or not done तो देखो, मैंने frequency को double किया, तो voltage को भी double कर दिया, मैंने frequency को आप किया, तो voltage को भी हाप कर दिया, तो frequency को बदल कर जो speed बदलते हैं, इस method की limitation यह है, कि frequency बदलो आप, speed बदल जाएगी आपकी, अच्छी बात है, लेकिन आपको साथ साथ क्या change करना पड़ेग voltage बी, और जिस ratio में frequency बढ़ाओगे, उसी ratio में voltage को बढ़ाना है, जिस ratio में frequency घटाओगे, उस ratio में आपको voltage को क्या करना है, तो मुझे ऐसा instrument चाहिए, इस motor को supply करने के लिए, जो voltage और frequency को same ratio में increase, decrease करें, तो हम उस instrument की चर्चा करेंगे, तो उसके बाद, speed 120 f upon p, और 1-s, अब मैंने frequency के बाद pole पर focus किया, अगर मैं pole बढ़ाओगा, तो speed no doubt गटेगी, अरी मज़ा आ गया, speed change करना है, क्या change कर दो, आप pole, ऐसा हम के लखिस में कर सकते है, squarely cage induction motor में, जी, pole को बदलकर speed बदलना, अब मेरी समझ्या ही है कि भाई, तुम ये तो बताओ, पहले pole कहा है, motor है motor में winding है, winding का लगी है, core पर, तो वो जो core है न, वो ही तो magnet बनती है, तो electromagnetic pole core के ही बनते ही, stator के pole, rotor के pole क्या होते हैं, बढ़ाबर, अब समझ्या मेरी क्या है, pole बदलकर speed हो जाती है, pole बदलकर speed हो जाती है, अरे भाई, pole बदलूगे कैसे, इस method पर अपना focus करेंगे, कि how you change the pole in square cage induction motor, अगला क्या है, slip, यानि तीसरा जो point है, वो क्या है, slip, slip को change करने से speed, change हो जाती है, समझ्या होई है, आप करोगे कैसे, पिलस, slip होती क्या है, synchronous speed और rotor की speed का अंतर, synchronous speed किसकी है, फलक्स की, और N तो speed rotor की, यह हमारा कनिक रिजन था, अब पहले तो हम देखेंगे, जो स speed को change कर सकती है, अच्छा, और कौन से में थड़े, जैसे एक हमारा के skate connection वाला में थड़े, इसके rotor power, आपका recovery, स्की में, वो सब हम detail देखें, thank you, I hope आपको समझना हो, yes,